Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी कक्षा आठ के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई थी प्रखर हिंदी कार्यपुस्तिका के सॉल्यूशन, जिसमें हमने काफ़ी सारी वर्कशीट के सॉल्यूशन देख लिए हैं। यहाँ पर आगे बढ़ते हुए देखेंगे कार्यपत्रक 91 इक्यानवे से कंटिन्यू। सबसे पहले कार्यपत्रक 91 इक्यानवे का सॉल्यूशन देखेंगे, जिसमें है कविता की पंक्तियों को पढ़कर उन्हें कहानी के रूप में लिखिए। टोटली आपको यहाँ पर क्या करना है, विधा को परिवर्तन कर देना है। जैसे कविता है तो कविता को कहानी में हम बदल देंगे। जैसे कविता पहले पढ़ेंगे हम, मैं घमंडों में भरा ऐठा हुआ, एक दिन जब था मुंडेरे पे खड़ा, आ, आ अचानक दूर से उड़ता हुआ एक तिनका आंख में मेरी पड़ा। मैं झिझक उठा, हुआ बेचैन सा, लाल होकर आंख भी दुखने लगी, मूठ देने लोग कपड़े की लगे, ऐंठ बेचारी दबे पांवों भागी, जब किसी ढप से निकला तनका गया, तब समझो समझ में यूं मुझे ताने दिए, ऐंठता तू किस लिए इतना रहा, एक तिनका है बहुत तेरे लिए। तो यहाँ पर एक छोटा सा तिनका भी आपकी अगर आंख में चला जाता है तो वो बहुत ज़्यादा पीड़ा कर देता है। जो हमारा अहंकार होता है कि हम बड़े हैं या हम बहुत कुछ कर सकते हैं, तो वो उस जो एंट होती है, जो अहंकार होता है, वो धरा का धरा रह जाता है, क्योंकि एक तिनका भी अपनी आंखों में नुकसान पहुंचा सकता है, दर्द कर सकता है, आपकी आंखों को दुखा सकता है, छोटा सा तिनका भी। तो हाँ, अपने आप पर बड़े होने का घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि छोटी चीज़ भी आपको नुकसान पहुंचा सकती है, छोटी चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर इस कविता को हमने कहानी में इस तरह से परिवर्तन कर दिया है। जैसे एक दिन मैं छत की मुंडेर पर खड़ा था, मुझे अपने आप पर बहुत घमंड था, अचानक हवा के साथ एक तिनका मेरी आंख में गिर गया। मैंने आँख को मसला, लेकिन तिनका बाहर नहीं निकला। मेरी आंख लाल होकर सूज गई, वह बहुत दर्द होने लगा। तब मेरे घर के सदस्यों ने कपड़े की मूठ से आंख को सेका, बड़े यत्न से तिनका को बाहर निकाला। मेरी ऐंठ और घमंड भाग गया, क्योंकि मुझे समझ में आ गया था कि मैं कुछ नहीं हूँ। एक छोटे से तिनके ने मेरा घमंड दूर कर दिया। तो इस तरह से आपको कविता को कहानी में परिवर्तित करना था। क्या कभी तुम्हारी आंख में कुछ गिरा है, उसे निकालने के तुमने क्या प्रयत्न किए हैं, वो बताइए। हमारी आंख में एक बार रेत के कण उड़कर चले गए थे, तब हमने पानी की छींटे देकर आंख को साफ किया था। तो ये डन होता है कार्यपत्रक इक्यानवे। अब देखेंगे कार्यपत्रक बानवे, जिसमें है एक सूचना, कोटा विश्वविद्यालय कोटा, महाराव भीम सिंह मार्ग, कबीर सर्किल कोटा, क्रमांक दे रखा है, पुस्तक मेला सूचना दी गई है, दिनांक दे रखी है। इस विश्वविद्यालय द्वारा R U S C two point O योजना के तहत 20 लाख की भारतीय एवं विदेशी पुस्तकों पर कार्य किए जाने हेतु एक पुस्तक मेले का आयोजन विश्वविद्यालय के अकादमिक भवन भूतल पर ग्यारह व बारह फरवरी 2020 को प्रातः 10 से सायं 5 बजे तक किया जा रहा है। इसमें इच्छुक सद्भावी भारतीय तथा विदेशी प्रकाशक पुस्तक विक्रेता भाग ले सकते हैं। पुस्तक मेले की शर्त एवं नियम विश्वविद्यालय की वेबसाइट A C dot in पर देखी जा सकती है। कुल सचिव के द्वारा ये सूचना दी गई है। तो यहाँ पर इससे प्रकाश, जो ये प्रकाशित जो सूचना है, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है जिनके हमको आंसर करने हैं। यह खबर किसके द्वारा प्रकाशित करवाई गई है? कोटा विश्वविद्यालय कोटा के द्वारा। इस खबर में किसके बारे में सूचना दी गई है? पुस्तक मेले के बारे में। आप भी अपने स्कूल में आयोजित होने वाले शिक्षक दिवस उत्सव की सूचना तैयार कीजिए। तो आपको शिक्षक उत्सव की सूचना तैयार करनी है सूचना बोर्ड पर लगाने के लिए। तो देखिए, राजस्थान राज्य उच्च प्राथमिक विद्यालय अजमेर, दिनांक लिख देंगे, क्रमांक लिख देंगे। शिक्षक दिवस उत्सव इस विद्यालय में दिनांक पाँच नौ दो हज़ार तेईस को साय चार से शिक्षक दिवस उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इसमें विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों में हर कक्षा के विद्यालय जो बालक हैं वो भाग ले सकते हैं विद्यालय की, और उत्सव में सभी अभिभावकों को आना है। तो यहाँ पर ये उत्सव की जानकारी हमने इस तरह से लिख दी है। आप कोई और भी तरीके से लिख सकते हैं शिक्षक दिवस उत्सव को किस तरह से आयोजन किया जाना है उसकी सूचना। तो यहाँ पर हमने देखा किस तरह से पत्रिका या दीवार पत्रिका के लिए सूचना को लिख पाते हैं। तो कार्यपत्रक 92 बारानवे का सॉल्यूशन होता है डन। अब देखेंगे कार्यपत्रक 93 तिरानवे का सॉल्यूशन। यहाँ पर एक कविता है जिसे पढ़कर के प्रश्नों के उत्तर देने हैं। शुद्ध हवा और पानी शुद्ध खा पी बन गए गौतम बुद्ध। बोल सही प्रेम से रहो, नहीं चाहिए हमको युद्ध। किंतु मिलावट का घी खा हम सबने यही सीखा। बात बात पर होना क्रुद्ध, बात बात पर करना युद्ध। शुद्ध हवा दो पानी शुद्ध, हम भी बन जाए गौतम बुद्ध। कविता के अनुसार मिलावट का घी खाकर हमने क्या सीखा है? मिलावट का घी खाकर हमने बात बात पर क्रोध करना और लड़ना सीखा है। आपके अनुसार इस कविता का शीर्षक क्या हो सकता है? शुद्धता का महत्व। कविता के अनुसार गौतम बुद्ध ने हमें क्या संदेश दिया है? गौतम बुद्ध ने प्रेम से रहने का संदेश दिया है। उन्होंने लड़ाई से दूर रहने की बात कही है। तो आजकल शुद्धता का बहुत महत्व है। इवन आजकल लोग प्लांट्स अपने घर में उगा रहे हैं, जैसे धनिया, पालक, मेथी, टमाटर, भिंडी इत्यादि की खेती अपने घर के बालकनी में कर रहे हैं लोग। और भी बहुत सारे जो उगा सकते हैं वो आ, सभी अपने अपने घर में उगाने का प्रयत्न कर रहे हैं ताकि शुद्ध चीज़ें खा सकें। क्योंकि आजकल मार्केट में जो चीज़ें मिल रही हैं बहुत केमिकल युक्त चीज़ें मिल रही हैं। केमिकल का छिड़काव करके आजकल फल फ्रूट को उगाया जा रहा है जो कि बहुत ही हानिकारक होता है हमारे शरीर के लिए। तो ऑर्गेनिक फूड का प्रश्न चढ़ गया है, पर आपको क्या पता कि वो ऑर्गेनिक फूड में भी केमिकल का यूज़ नहीं हुआ है, हम थोड़ी जा कर के देखते हैं कहीं भी। तो बेसिकली ये का कहने का तात्पर्य है मेरा कि आप भी अपने घर में कुछ पौधे जो आप उगा सकते हैं जिनसे आपको कुछ ना कुछ चीज़ें मिल सकती हैं, वो आप ज़रूर से उगाएं अपने खाली पड़ी ज़मीन पर या अपने बालकनी में, अपनी गैलरी में, तो जिससे आप थोड़ी बहुत चीज़ें जो शुद्ध पा सकते हैं वो तो कम से कम पा ही सकें।
तो क्या आपके आसपास भी कोई ऐसा व्यक्ति जो बात बात पर क्रोध होते हैं, आप उन्हें कैसे समझाएँगे? उनको क्रोध करने के नतीजे व प्रेम की ताकत को समझाएँगे। हवा को शुद्ध रखने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए, अपने विचार लिखिए। तो यहाँ लिखेंगे कचरा इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए, क्योंकि कचरा इधर उधर फेंकने से जो उसकी गंध है वो हवा में फैलेगी, जिससे वायु प्रदूषण होगा। प्लास्टिक कचरा आदि नहीं जलाना चाहिए, इससे भी वायु प्रदूषण होता है। अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए ताकि जो प्रदूषित हवा है उसका सोख कर सके पेड़ पौधे। तो यहाँ पर ये डन होता है कार्यपत्रक 93 तिरानवे का सॉल्यूशन। तो इसी के साथ हमने देखा यहाँ पर कार्यपत्रक 93, 92 और 91 के सॉल्यूशन। इसके आगे के कार्यपत्रक के सॉल्यूशन भी देखेंगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपकी कक्षा से रिलेटेड देखेंगे। तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।